नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपके साथ बची हुई पूड़ियों से बनने वाली recipe शेयर करने जा रही हूँ, जिसे बनाना बेहद ही आसान है और इसे खाने के बाद कोई बता भी नहीं पाएगा कि ये बची हुई पूड़ियों से बनी है। तो फिर चलिए ये recipe स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल रेनी किचन को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। इस recipe को बनाने के लिए सबसे पहले हम शक्कर को पीस के पाउडर बना लेंगे। मैं यहाँ आठ बड़ी पूड़ियों के हिसाब से आठ चम्मच शक्कर ले रही हूँ, लेकिन अगर आपकी पूड़ियाँ छोटी हैं तो आप आधा चम्मच शक्कर के हिसाब से ही मेज़रमेंट लें। ये पूड़ियों को देख के आप सोच रहे होंगे ये पूड़ियाँ कुछ ज़्यादा ही बड़ी हैं, तो मैं आपको बता दूँ ये पूड़ियाँ भंडारे की हैं। मेरे घर पे गरीब लोगों को खिलाने के लिए छोटा सा भंडारा होता है, जिसे कुछ लोग लंगर भी कहते हैं। ये पूड़ियाँ उसी में बची हुई हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना इन बची हुई पूड़ियों से मैं आपको एक यूनिक recipe बना के दिखाऊं। सबसे पहले इन पूड़ियों को हमें रफली तोड़ लेना है। ये आप देख सकते हैं, यहाँ मैंने पूड़ियों के छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं। इसके बाद हमें इसे ग्राइंडर में जितना बारीक हो सके उतना पीस लेना है। एक बात और ध्यान दीजिएगा, ये पाउडर जैसा बारीक नहीं पिसता है, ये हल्का दरदरा ही रहता है। आप यहाँ इसका टेक्सचर देख सकते हैं। आपको बिल्कुल इसे ऐसे ही पीसना है। हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे, जिसमें मैंने किशमिश, काजू और बादाम लिए हैं, जिन्हें मैंने हल्का सा घी में रोस्ट कर लिया है। अब इन ड्राई फ्रूट्स को मैं मोटे-मोटे टुकड़ों में काट लूँगी। अगर आप चाहें तो इन्हें छोटे टुकड़े या अगर आप चाहें तो इन्हें बिना काटे भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि किशमिश को मैंने बिना काटे यूज़ किया है। या आप देख सकते हैं मैंने ड्राई फ्रूट्स चॉप कर लिए हैं। अब हमें इन सारी चीज़ों को एक साथ मिक्स करना है, जिसके लिए हमें एक थाली में ग्राइंड की हुई पूड़ियाँ डालनी है। इसी के साथ तैयार किए हुए ड्राई फ्रूट्स, फ्लेवर के लिए आधी छोटी चम्मच इलायची पाउडर और पिसी हुई शक्कर ऐड करेंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि शक्कर और इलायची का फ्लेवर सारे मिक्स में एक बराबर हो जाए। एक मिनट तक आप इसे मसलते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे। ये laddu बहुत ही जल्दी, बहुत ही फटाफट 10 मिनट में तैयार हो जाते हैं। एक बार जब आप इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद हमें इसमें आधा कप के करीब गर्म दूध ऐड करना है। यहाँ मैं आपसे माफ़ी चाहती हूँ, दूध डालते समय रिकॉर्डिंग बंद हो गई थी, जिसके कारण दूध डालते समय मैं आपको दिखा नहीं पाई। दूध आप थोड़ा-थोड़ा करके डालें, जब laddu बाइंड होने लगे बस उतना ही हमें दूध चाहिए होगा। ये आप देख सकते हैं laddu बनाने के लिए हमें कुछ ऐसा टेक्सचर चाहिए होगा। अब मुट्ठी भर मिक्सचर हाथ में लेकर हथेलियों के बीच दबाते हुए गोल आकार देंगे। जब ये मिक्सचर हल्का गर्म हो तभी आपको इसके laddu बनाने हैं, क्योंकि जब ये मिक्सचर गर्म होता है तो पूड़ियों का ऑयल रिलीज होता है और उसी के हेल्प से इसके laddu बनके तैयार हो जाते हैं। मैं आपको एक और laddu बनाकर दिखाती हूँ। यह आप देख सकते हैं मैंने मुट्ठी भर मिक्सचर अपने हाथ में लिया है और उसे हथेलियों के बीच दबाते हुए गोल आकार दे रही हूँ। तीन से चार बार हथेलियों के बीच दबाने से ये laddu बनकर तैयार हो जाता है। ये आप देख सकते हैं कितने बेहतरीन laddu बनकर तैयार हो गए हैं। क्या आप इसे देख के बता सकते हैं कि ये बची हुई पूड़ियों से बने हैं? एक बार आप मेरे बताए हुए तरीके से ये recipe ज़रूर ट्राई करें। मुझे यकीन है आपको ये recipe अच्छी लगेगी और इसका रिव्यू मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। Thanks for watching.